9 अक्टूबर नेशनल कॉन्फ्रेंस का विधायक दल Jammu Kashmir vidhansabha में अपना नेता चुनने के लिए बृहस्पतिवार को बैठक करने जा रहा है। हालाँकि पार्टी अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला का कहना है कि उनके बेटे उमर अब्दुल्ला केंद्र शासित प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बनेंगे। मंगलवार को Jammu Kashmir vidhansabha चुनाव के नतीजे घोषित होने के बाद नेका करीबन बयालीस सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरा है। नेका कांग्रेस और माकपा के गठबंधन को पिचानवे सदस्यीय सदन में उनचास सीटें मिली हैं, जिससे पार्टी सरकार बनाने के लिए तैयार है। पार्टी उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला का कहना है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस विधायक दल कल दोपहर साढ़े बारह बजे अपना नेता चुनने के लिए बैठक करेगा। उमर अब्दुल्ला का भी कहना है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस विधायक दल की बैठक के बाद गठबंधन के सहयोगियों की बैठक होगी होगी, जिसमें सदन में गठबंधन के नेता का चुनाव किया जाएगा। और अब आपको बता दें कि उमर अब्दुल्ला को एनसी यानी नेका का अहम विधायक चुन लिया गया है। जी हां, आपको बता दें कि बड़ी खबर है, उमर अब्दुल्ला एनसी के विधायक दल नेता चुने गए हैं। जम्मू कश्मीर में सरकार बनाने की हलचल तेज थी और उमर अब्दुल्ला एनसी के विधायक दल के नेता चुने गए हैं और इसमें चार निर्दलीय विधायक एनसी के नेता भी शामिल हैं। फारूक अब्दुल्ला का यह भी कहना था कि जम्मू कश्मीर में नेका कांग्रेस सरकार का उद्देश्य केंद्र शासित प्रदेश के दोनों क्षेत्रों के बीच मतभेदों को कम करना और हिंदुओं में विश्वास पैदा करना है। भारतीय जनता पार्टी के परोक्ष संदर्भ में फारूक अब्दुल्ला ने संवाददाताओं से कहा, हमें जम्मू और कश्मीर के बीच पैदा किए गए मतभेदों को कम करना होगा। हमारा प्रयास होना चाहिए कि वहां जम्मू के हिंदुओं को हम पर यह भरोसा हो कि हम उनके बारे में उसी तरह सोचेंगे जैसे कश्मीर के बारे में सोचते हैं। उनका यह भी कहना है कि हम दोनों क्षेत्रों के बीच कोई भेदभाव नहीं करेगा। इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि उन्होंने हमें वोट नहीं दिया, उनकी समस्याओं का समाधान करना हमारा कर्तव्य है। इसी बीच शेख अब्दुल्ला रशीद उर्फ इंजीनियर रशीद की अवामी इत्तेहादी पार्टी ने चुनाव जीतने के बाद अनुच्छेद 370 की बहाली के बारे में चुप्पी साधने के लिए उमर अब्दुल्ला पर निशाना साधा है। वहीं उमर अब्दुल्ला ने बुधवार को कहा कि जिन लोगों ने अनुच्छेद 370 को छीना, उन्हीं से इसकी बहाली की उम्मीद करना मूर्खतापूर्ण होगा, लेकिन उनकी पार्टी इस मुद्दे को जीवित रखेगी और इसे उठाती रहेगी। इस बीच आपको बता दें, अब उमर अब्दुल्ला एनसी विधायक दल के नेता चुने जा चुके हैं। अब देखना ये अहम है कि कांग्रेस की सरकार जो इस बार जम्मू कश्मीर में बनी है, आने वाले समय में आखिर जम्मू कश्मीर में क्या सियासी हलचल देखने को मिल सकती है।